दोस्तो एपरल के महीने में जो है नया फाइनेशल इयर स्टार्ट होता है तो ऐसे में लगता है सभी मोबाइल कमपनियों ते अपनी कमर कसलिया कि इस महीने हम बहुत सारे फोन जो है लाँच करने वाले हैं चाहे हो सैमसंग का A60 हो, A70 हो या A90 हो, Redmi 7 की अगर बात करता हूँ सबस्यादा वेट करने वाला फोन Realme 3 Pro जिसकी लोगों को बहुत जादा उमीदे हैं Vivo की अगर मैं X-Series की बात करता हूँ या Oppo के Reno phone की अगर मैं बात करता हूँ, Nokia के X7 की बात करूँ, Honor के XI की बात करूँ बहुत सारे phone इस महीने में launch हो रहे हैं और काफी सारी नई technology भी आरे जैसे Redmi का 100W का charger आ रहा है जो कि 4000 mAh की बैटरी को सिर्फ और सिर्फ 17 मिनट के अंदर charge कर लेता है, तो काफी धमाकेदारी episode होने वाला है दोस्तों मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम है टेकवानी, end तक बने रहेएगा, मैं सभी phones के बारे में आपको detail देता हूँ, बिना वक्त गवाए फटाफ़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं, entry segment, budget segment जहां से phone जो स्टार्ट होते हैं, तो Redmi 7 का phone जो है, वो launch हो रहा है, 6.26 इंचिस का इसके आपको HD display मिलेगा, यानि की 720p का display देखने को मिलने वाला है, इसके अंदर आपको 2GB की RAM और 16GB की storage इसके अंदर आपको variant मिलने वाला है, शाद 3GB RAM और 32GB का variant भी आपको देखने को मिल जाए, अगर मैं battery की बात करता हूँ, 4000 mAh की battery से अंदर आपको देखने को मिलेगी, और camera के अगर बात करते हैं, तो 12MP प्लस 2MP का rear camera देखने को मिलेगा, और 8MP का front camera देखने को मिलेगा, अगर price की बात करूँ, ये Snapdragon 632 के साथ आने वाला है price जो है, वो 8,000 के आसपास होनी चीए, क्योंकि अगर 9,000 से उपर चली गई, तो definitely Redmi Note 7 की तरफ लोग चले जाएंगे, तो expected price ये है कि 8,000, 7,999 रुपे का price होगा, और 3GB, 32GB का जो price है, वो शायद 8,999 रुपे हो जाए, move on करते हैं, दूसरे phone की तरफ, जो की सबस्यादा weighted phone ह बारे में, और जितने जादा leaks इसके बारे में आ चुकी है, तो मोटा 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 में जो confirm है, उसके बारे में आपको बता देता हूँ, दोस्तों जो processor है, वो शायद P70 ही होने वाला है, अगर लोग को लगा था P90 या 675 या 710 या 712 होने वाला है, तो मेरी जैसा मैंने calculation करी मुझे यही लगता है, क्योंकि price tag एक बहुत important role play करता है, और मुझे लगता है कि जैसा कि पिछली बारी हुआ है, Realme 3 के अंदर जो उन्होंने 1000 रुपे कम में launch करा है, वैसे ही Realme 3 Pro के अंदर होने वाला है कि वो भी शायद 13999 के अंदर ही launch होता है, ऐसे P90 देना बहुत आतनिया मैंने comparison भी किया है, P70 का 675 के साथ, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं उपर link में वीडियो दे रहा हूँ, उसको जरूर देखीगा इस वीडियो के खतम होने के बाद, 6.3 इंचिस के अंदर आपको full HD प्लस display आपको देखने को मिलने वाला है, और शायद ऐसा हो स सकता है कि इसके अंदर आपको in display fingerprint देखने को मिल जाए, क्योंकि Super AMOLED डिस्प्ले इसके दरा मिलने वाला है, और OPPO का K1 जो phone launch हुआ था, कुछ-कुछ similarity इस phone के अंदर वो होने वाली है, 4GB, 64GB और 6GB, 64GB के दो variant इस इसके आपको देखने को मिल सकते हैं, शायद 128GB का variant भी आ मिलता हुआ हो सकता है, लेकिन OPPO K1 के अंदर जो दो कमियाँ थी, एक तो micro USB का होना साथ में, fast charging का ना होना, तो उमीद करता हूँ कि इसके अंदर वो कमियाँ दूर की जाएंगी, तो fast charging का support भी आपको मिल सकता है, और साथ में USB-C का support भी मिल सकता है, price जैसा कि मैंने बताय साथ में मैं चला देता हूँ, configuration के साथ, किस तरीके से camera को, snapdragon की processor को इसके अंदर फिट गया गया है, अगर configuration की बात करते हैं, तो इसके अंदर आपको 6.4 इंचिस का super AMOLED display देखने को मिल जाएगा, इसके अंदर आपको in-display fingerprint देखने को मिलने वाला है, 6 GB की आपको RAM मिलेगी साथ में 128 GB की storage देखने को मिलेगी, snapdragon का 710 का processor इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है, साथ ही real में आपको 48 MP plus 20 MP का camera देखने को मिलेगा, और front में आपको 16 MP का camera देखने को मिलेगा, 4000 mAh की आपको battery देखने को मिलने वाली है, थोड़ा सा ये flagship की तरफ जाता है, तो उ उमीद करते हैं कि 30,000 से उपर का इसका जो है price होना चाहिए, और उपर की अगर बात करें तो Vivo की बात कैसे ना करें, Vivo launch कर रहा है Vivo Apex phone, और बहुती कमाल का ये phone है, reason ये है, इसके सबसे खास बात ये है कि इसके अंदर कोई भी button नहीं है, इसके साथ भी वीडियो चलाई चुरू हो गया, और मैं बहुत ही जादा खुश हूँ, Vivo ने पिछले साल से जितने ही जादा मने नई innovation की है, शायद ही किसी और company ने की हो, अगर Vivo next की बात करते हैं, सबसे पहले pop-up camera उन्होंने निकाला, सबसे पहले उन्होंने bezel-less screen उसके अंदर निकाली, और उसके बात आप तो मतलए कि in-display fingerprint भी सबसे पहले Vivo ही लेके आया और आप बिना button का phone, मतलए buttonless phone जो है Vivo लेके आ रहा है, तो at least innovation की तरफ से तो full marks मैं Vivo को दे रहा हूँ, उमीद करता हूँ phone का experience भी उतना ही अच्छा होगा, और Vivo के ही एक और phone launch हो रहा है, Vivo X27, और ये भी एक flagship की त 6.31 इंची का Super AMOLED डिस्पले देखने को मिल जाता है और ऐसा लग रहा है कि OPPO और Vivo ने ये एक तरह से standardized कर दिया है कि हर एक phone के अंदर उनका Super AMOLED डिस्पले होगा, और साथ में in-display का उनके अंदर fingerprint scanner होगा, 8GB की सिंदरा को RAM मिलेगी, 128GB की सिंदरा को storage देखने को मिलेगी 4000MH की battery सिंदरा को देखने को मिलने वाली है, Snapdragon 710 का processor सिंदरा को देखने को मिलने वाला है और अगर rear की बात करें एक camera की तो triple rear camera इसके देखने को मिलेगा, 48MP प्लस 13MP प्लस 15MP और 16MP की आपको selfie camera देखने को मिल जाएगा, जैसे कि मैंने बताया 32,000 के आसपा से रेंज होगी 4000MH की सिंदरा को battery देखने को मिलने वाली है, अब एक interesting बात कर लेते है, Redmi जो है 100W का charger जो है, वो launch कर रहा है, और इसमें जैसे मैं एक image आपको दिखा रहा हूँ, इस अंदर दिखाया गया है कि 100W के charger से क्या होता है, कि 4000MH की जो battery, अभी तक जो Super VOOC charger जो OPPO का आ रहा था, उसके अंदर 3700MH की जो battery थी, वो करीब 17 मिनट के अंदर 65% की करीब charge हो रही थी, लेकिन ये 17 मिनट में पूरा का पूरा charge करके दे रहा है 4000MH को, तो थोड़ी देर के लिए जो phone को अराम मिला करता था था ना charging के टाइम पे शायद अब वो भी नहीं मिलने वाला है, धिरे दे रहें, क्योंकि ये phone का charger जो है वो launch हो रहा है, 100W charger रेडिमी लेके आ रहा है, उमीद करते हैं 100W से भी ज़्यादा आएगा तो बस 5 मिनट फोन हमारा charge हो जाएगा, अगले phone के अगर बात करते हैं तो Nokia का X7 phone है, और normally Nokia की phone के अंदर एक मुझे शिकायत है कि जिस तरीके से phone launch की date बताते हैं, उस तरीके से launch नहीं करते हैं और market में तो बिल्कुल भी उतनी तेज़ी से नहीं लेके आते हैं, जिसकी वज़े से मुझे लगता है Nokia जैसा अच्छा brand जो है, वो उस तरीके से market capture नहीं कर पा रहा है, इस phone के अंदर आपको punch hole display देखने को मिल जाएगा, सा येर में बड़ा अजीब सा combination है, 12MP प्लस 13MP आपको camera देखने को मिलने वाला है, साथ ही 20MP आपको front camera देखने को मिलेगा और 35,000 mAh की battery देखने को मिलने वाले है, USB-C charger आपको मिल जाएगा, fast charging का support आपको मिल जाएगा, उमीद करता हूँ phone जो है, वो April में launch हो जाए, और logo तक पहुँच जाए, काई ऐसे ना हो कि launch करने में पहले April का माई कर दे और फिर माई के बाद हाथ में आने में August ला दे, तब तक इतनी नए technology आ चुकी हो कि फिर उसका कोई फाइदा इना हो, बात कर लेते हैं अगले phone के बारे में, तो Honor का 10i जो है phone launch हो रहा है, और इस phone के जब भर जाती है storage तो RAM अगर कम हो तो phone को मुश्किल हो जाता है, हला कि Kirin का 710 का इसकंदर processor होगा, काफी battery efficient ये processor होता है, 3400 mAh के इसकंदर आपको battery देखने को मिलेगी, और triple rear camera आपको देखने को मिलता है, जो की 24 megapixel प्लस 8 megapixel प्लस 2 megapixel का आपको देखने को मिलेगा, और 32 megapixel कि आपको selfie देखने को मिलेगी, ये Android Pie के साथ मिलेगी Android 9 के साथ आता है, साथ में EMUI जो इनका 9 है, उसके साथ आपको देखने को मिलेगा, तीन color इसके अंदर देखने को मिलेगी, black, coral blue और red, तो ये थे दोस्तों वो phone जो April के menu में launch हो रहे हैं, उमीद करता हूँ वीडियो आ पसंद आया होगा, अगर मेरी मेनत आपको पसंद आती है तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, और लाइक कर दीजे इस वीडियो को, मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी ही नेक्स वीडियो के अंदर